अस्सलाम वालेकुम। Welcome to let's cook with passion. आज मैं आपके साथ चॉकलेट सिरप बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये बच्चों का तो फेवरेट होता है, बच्चे हर चीज़ में चॉकलेट सिरप डालने की डिमांड करते हैं। इसे आप आसानी से घर पर बना सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मार्केट जैसा चॉकलेट सिरप आप अपने घर पर ही बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए हम आधा कप चीनी लेंगे और इसमें वन फोर्थ कप, एक चौथाई कप कोको पाउडर डाल देंगे, एक चुटकी नमक डालेंगे और हम सभी सूखे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें गांठें ना पड़ें। अब इसमें पानी ऐड कर देंगे आधा कप और इनको अच्छे से लम फ्री एकदम सोल्यूशन बना लेंगे। पकाने से पहले आप इसको ज़रूर मिक्स कर लीजिएगा, वरना इसमें गांठें पड़ सकती हैं। अब मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको पकाते हैं। अब इसको मीडियम फ्लेम पर हमें पकाना है। जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए, इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। अब देखिए इसमें बॉयल आने लगा है। जब ये अच्छे से खौल जाए तो गैस की फ्लेम को एकदम लो कर दें और लो फ्लेम पर हमें दो मिनट तक इसे पकाना है अच्छे से। धीमी आंच पे पकते हुए ये दो तीन मिनट के अंदर ही गाढ़ा होने लगता है। अब देखिए ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। जब इसकी ऐसी कंसिस्टेंसी हो जाए तब हम इसमें आधा टीस्पून वनीला एसेंस ऐड कर देंगे। वनीला एसेंस डालने के बाद इसको 30 सेकेंड तक पकाएंगे और उसके बाद गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद करने के बाद एक दो घंटे के लिए इसको नॉर्मल टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। मैंने इसको दो घंटे के लिए छोड़ दिया था। अब देखिए इसकी बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर आया है और बिल्कुल ग्लॉसी हो गया है ये।
मेरी इस रेसिपी से बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में आप बिल्कुल मार्केट जैसा चॉकलेट सिरप घर पर ही तैयार कर सकते हैं। और आप इसको एक बॉटल में भर के फ्रिज में 10 से 15 दिन के लिए स्टोर करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Thank you.